Hello friends, this is Rahul. Welcome back to CAD Stylers SolidWorks tutorial series. So friends, आज हम बात करेंगे इस मॉडल की। इस मॉडल को हम किस तरह से बनाएंगे। आ, इसकी डायमेंशंस हमारे पास इस तरह से दे रखी हैं। ये है इसका साइड व्यू, ये है हमारा फ्रंट व्यू, ये है हमारा टॉप व्यू। ठीक है, तो इस तरह से आपके पास सारी डायमेंशंस दे रखी हैं। इसकी हेल्प से आज हम ये मॉडल बनाएंगे। ओके, इसको स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, जो भी इस चैनल पे बिल्कुल नए हैं, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे, बिकॉज इस वीडियो में और हमारी आने वाली वीडियोस में आपको काफी कुछ सीखने को मिलता रहेगा। सो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास ये साइड व्यू दे रखा है, ये टॉप व्यू है, सॉरी ये फ्रंट व्यू और ये टॉप व्यू है। ठीक है, तो ऑलमोस्ट साइड व्यू में हमारे पास सारी डायमेंशन है। तो साइड व्यू अगर बना लें और इसको अगर हम एक्सट्रूड कर दें तो हमारे पास जो मेजर पार्ट है वो यहाँ पे बन जाएगा। उसके बाद हमारे पास होल्स हैं और यहाँ पे साइड में जो ये रिब लगी हुई है ये किस तरह से बनाएंगे तो ये देखते हैं। तो हमारे पास क्या क्या डायमेंशंस हैं, 106 और 36। ये लेंथ हम क्रिएट कर सकते हैं और इसको हम ऑफसेट कर सकते हैं 12 mm और उसके बाद ये सारी चीज बना सकते हैं ना। सो फ्रंट प्लेन ले सकते हैं, इस तरह से आप रफली स्केच को ड्रॉ कर सकते हैं। सेंटर लाइन से आप इसको कंट्रोल प्रेस करके तीनों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप क्या करेंगे, सिमेट्रिक। तो सेंटर से आपका ये सारा ऑब्जेक्ट सिमेट्री हो जाएगा, मींस दोनों साइड इक्वल रहेगा। टोटल इसकी लेंथ कितनी है हमारे पास, 106। सो 106 इसकी लेंथ है और इसकी हाइट कितनी है टोटल, 36। ओके, सो अब इसके बाद हमारे पास क्या आएगा, इसको ऑफसेट करना। देखिए ये भी 12 है, ये भी 12 है और यहाँ से भी 12 ही है। सो इसको ऑफसेट करेंगे, चेन को सिलेक्ट रखेंगे और ऑफसेट का डिस्टेंस देंगे हम 12 mm। सो अंदर वाली साइड इसको ऑफसेट कर लेंगे, क्लोज द बॉडीज। ठीक है, ये चीज हमारे पास होगी। देखिए यहाँ से हाइट 36 है, ये दोनों आउट हो रहे हैं तो इन दोनों को भी आप सिलेक्ट करके यहाँ से कोलिनियर कर सकते हो ताकि एक प्लेन पे आ जाएंगे। ओके, इसके बाद हमारे पास यहाँ पे रेडियस दे रखा है 12 mm का और यहाँ से हाइट दे रखी है 34 की। तो ये हाइट लेने के बाद ये चीज बना सकते हैं हम। तो यहाँ से हम क्या कर लेंगे, रेक्टेंगल ले लेंगे एक, सो ये वाली जो लाइन है इन दोनों को आप क्या कर लोगे, कोलिनियर कर लोगे। और यहाँ से आप इसका डिस्टेंस चेक कर सकते हो कितना आ रहा है, ट्वेल्व आ रहा है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक का भी डिस्टेंस कितना आएगा, ट्वेल्व ही आएगा। ओके, तो इसको हम क्या कर लेंगे, यहाँ से हाइट कितनी है हमारे पास, थर्टी फोर, और यहाँ से आप क्या कर लोगे, ट्रिम कर लोगे ये, इसको आप एक्सटेंड कर लीजिए। और यहाँ पे हमारे पास फिलेट दे रखी है ट्वेल्व की, सो आप फिलेट ले सकते हैं ट्वेल्व एम एम की। ओके, देन इसके बाद हमारे पास एक ये लेंथ आ रही है और ये दो सर्कल्स आ रहे हैं हमारे पास, ठीक है। तो इसको किस तरह से बनाएंगे, देखिए इसको मैं ट्रिम कर लेता हूँ। उसका रीजन ये है कि जब मैं फोर्टी फोर की लेंथ लगाऊंगा तो उसका सेंटर पॉइंट मेरे को इजीली मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा उसका सेंटर पॉइंट यहाँ पे कहीं पे आएगा। तो अब इसका सेंटर पॉइंट यहाँ पे आ रहा है, सो मैं यहाँ पे आर्क क्रिएट कर सकता हूँ। सो देखिए ये आर्क यहाँ से लेकर यहाँ तक की है। सो ये वाली आर्क क्रिएट करेंगे, ये आर्क यहाँ से लेकर यहाँ तक की है। सेकंड आर्क एक और क्रिएट करेंगे यहाँ से लेकर यहाँ। अब ये अपसाइड बन रही है, सो इसको आपको डाउनवर्ड बनाना है तो इसके ऑपोजिट कॉर्नर को आप सिलेक्ट कर लीजिए, ये देखिए, ठीक है। इस तरह से आपके पास ये कंप्लीट होगी। देन यहाँ पे हमारे पास रेडियस कितना दे रखा है, फोर्टीन का, और यहाँ पे रेडियस टेन और ट्वेंटी टू का दे रखा है। तो अगर यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँ रेडियस, देखिए रेडियस टेन आ रहा है, और इसका अगर रेडियस चेक करूँ तो कितना आएगा, ट्वेंटी टू। तो इट मीन्स हम बिल्कुल सही कर रहे हैं। और यहाँ पे फिलेट लगा लेंगे फोर्टीन एम एम की, यस कर देंगे, ओके कर दीजिए। देखिए ये रिमूव हो गया, और यहाँ से भी हम जो ये वाला पार्ट है इसको ट्रिम कर लेंगे। क्लियर है? सो ऑलमोस्ट हमारे पास ये जो है ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है। सो यहाँ से हम इसको क्लोज कर लेंगे। अब इसको क्या करेंगे, स्केच एक्सट्रूड और मिड प्लेन से एक्सट्रूड करेंगे। कितने में एक्सट्रूड करेंगे, eighty two M M. सो eighty two M M इसको एक्सट्रूड करेंगे। ओके, सो आप देख सकते हो ये चीज आपकी एक्सट्रूड हो गई। नाउ अब यहाँ पे मिड प्लेन से एक्सट्रूड करने का बेनिफिट आपको पता चलेगा कि हमारे पास ये जो सेंटर पे रिब लगी हुई है ये कितनी है, ट्वेल्व एम एम की। अब रिब लगाएंगे, रिब के लिए हमें क्या करना है, again back to front plane पे जाना है, स्केच करना है और यहाँ पे हमारे पास एक स्केच आएगा एंड टू एंड, सिर्फ एक स्केच आएगा, इसकी हेल्प से हम एक्सट्रूड करेंगे जिसको हम बोलते हैं रिब। तो अब रिब क्रिएट करेंगे, रिब के लिए हमारे पास स्केच आना चाहिए। अब स्केच हमारे पास आ चुका है, देखिए प्रोफाइल आपके पास शो कर रहा है, तो प्रीव्यू आपको शो कर रहा है। देन यहाँ से हम 12 एम एम इसको एक्सट्रूड कर देंगे। ये देखिए रिब की जो, अ, विड्थ हमारे पास कितनी आ रही है, 12 एम आ रही है। सो इसको हम क्या कर देंगे, ओके। अब यहाँ पे हमारे पास क्या रहा है, fail to create rib feature because हमारे पास जो ये, अ, एरो है ये मटेरियल साइड नहीं है, ये आउटसाइड मटेरियल है। सो इसको फ्लिप मटेरियल साइड करेंगे और ओके कर देंगे तो आप देख सकते हो ये चीज आपके पास आ गई। ये चीज का ध्यान रखना कि जो आप ये एक्सट्रूड कर रहे हो ना, इसमें ये फिलेट लगानी बहुत जरूरी है क्योंकि रिब भी फिलेट के साथ ही आ रही है, जैसे कि आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, ये देखिए। तो, अ, जब आप, अगर आपने ये नहीं लगा रखी है और बाद में फिलेट लगाना चाहते हैं तो ये चीज क्रिएट नहीं होगी, ठीक है, क्योंकि रिब इसी प्रोफाइल को, अ, पिक करेगा जो आपने ऑलरेडी बना रखी है, ठीक है। सो इस चीज का आपने ध्यान रखना है कि इस ड्राइंग के साथ ही आपने फिलेट भी लगा देनी है। क्लियर है, ये चीज कंप्लीट हो गई। नाउ इसके बाद हमारे पास होल रह गए यहाँ पे, सो होल और उसके साथ फिलेट रह गई है चारों कॉर्नर्स पे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस प्लेन पे चले जाएँगे, नॉर्मल कर देंगे, सर्कल क्रिएट कर लेंगे। अब सर्कल का जो रेडी, अ, डाया आ रहा है वो कितना आ रहा है, 12, और इनका डिस्टेंस दोनों साइड से 12 और 12 ही आ रहा है। सो क्या करेंगे, और इसको सेंटर लाइन से मिरर कर दीजिए और इसका डाया जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, 12 एम का आ रहा है। क्लियर है, तो दोनों प्रोफाइल चेंज होगी। नाउ क्लोज कर देंगे, एक्सट्रूड कट। देखिए यहाँ पे एक चीज आपको सीखने को मिलेगी, लाइक मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अप टू द नेक्स्ट, ठीक है। एक्सट्रूड में ये दोनों ऑप्शंस नहीं आते हैं, एक्सट्रूड कट में ऑप्शंस आएँगे। तो अप टू द नेक्स्ट, जहाँ जिस बॉडी पे आपने स्केच बनाया उसके नेक्स्ट तक चला जाएगा, और थ्रू ऑल में उसके आगे भी अगर कोई बॉडी होगी तो उसको भी काट देगा। तो ये चीज आपको यहाँ से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। सो यहाँ से हम क्या करेंगे, अभी फिलेट अप्लाई करेंगे, और फिलेट हमारी कितनी है, 12 एम की है, और एजिस पे हम फिलेट क्रिएट कर लेंगे।
ये चीज़ ओके कर दीजिए। सो इस तरह से आपके पास ये सारा का सारा ऑब्जेक्ट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। सो अपीयरेंस चेक कर लेते हैं, इसकी चेंज कर लेते हैं। बॉडी पे चले जाएंगे और यहाँ से हम कलर चेंज कर सकते हैं। लाइक ये वाला कलर मैंने चेंज कर दिया। तो इस तरह से आप इसकी अपीयरेंस को चेंज कर सकते हैं। सो यहाँ से अगर आप इसकी एजेस को नहीं देखना चाहते हैं तो आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं। और अगर आप इसकी क्वालिटी को और इम्प्रूव करना चाहते हैं तो यहाँ से आप ऑप्शंस में चले जाइए और परफॉर्मेंस में चले जाइए, go to the image quality, और यहाँ से आप इमेज क्वालिटी इंक्रीज कर सकते हैं। हाँ, जिनके पास अच्छे कंप्यूटर्स हैं, जिनकी कॉन्फ़िगरेशन बहुत अच्छी है, वो इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। इसके आगे और भी वीडियोस मैं बनाऊंगा जिसमें आप और भी अच्छी क्वालिटी देख सकते हैं इमेज की, ठीक है। सो यहाँ से आप इसको ओके कर दीजिए। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, ये देखिए इमेज की क्वालिटी और इम्प्रूव हो गई है, ठीक है। अब आपको जो यहाँ पे जिगजैग दिख रहा था वो जिगजैग भी नहीं दिख रहा है, क्लियर है। तो इस तरह से आप इन ऑब्जेक्ट्स को बना सकते हैं, इन ड्राइंग्स को बना सकते हैं। तो आई होप आपको इसमें काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। So keep practicing, keep learning. Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे, ठीक है। सो वीडियो यहीं ओवर करते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.